प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की ओर से किए गए 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज के ऐलान के बाद आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण तीसरी बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है, जिसमें वो कोरोना आर्थिक पैकेज से जुड़ी डिटेल साझा करेगी। निर्मला सीतारमण आज शाम चार बजे हॉस्पिटैलिटी और ट्रैवल टूरिज्म इंडस्ट्री को राहत देने का ऐलान कर सकती है। इन दोनों सेक्टर्स की हालत काफी फिलहाल खराब है और कोरोना का कहर होटल और रेस्टोरेंट जैसे हॉस्पिटैलिटी सेक्टर को भारी पड़ रहा है। इसी के चलते सरकार इन सेक्टर्स को राहत पहुंचा सकती है। आपको बता दें कि लॉकडाउन से टूरिज्म और होटल इंडस्ट्री की कमर टूट गई है और सैलानियों की आवाजाही बंद होने से होटल इंडस्ट्री पर पूरी तरीके से ब्रेक लग गया है। इसके बाद होटल इंडस्ट्री से जुड़े कारोबारी सरकार से लगातार यहां मदद की गुहार कर रहे हैं। फिलहाल सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती जो है वो कोरोना से निपटना है और इसे फैलने से रोकना है। लेकिन कोरोना से जंग जीतने के बाद कारोबार को पटरी पर लाना भी एक बड़ी चुनौती रहेगा।